वाह धुरंधर वाह वाह यूपे पोलिस वाह भया यूपी के छाएं छाएं पोलिस घजब है यकीन ना हो तो खुद ही देख लीजे लेकिन उसके पहले अपना पेट जरूर पकड़ लीजेगा हाँ सही कह रहे हैं अपना पेट जरूर पकड़ लीजेगा क्योंकि जो हम आपको दिखाने और बताने जा रहे हैं आप उसे जानकर लोट पोट हो जाएंगे पेट में हंस्ते हंस्ते बल पड़ जाएगा वैसे कुछ लोग इंसाहप की तरह अपना माथा भी पीटने लगेंगे कुछ लोगों के माथे पर भी बल पड़ जाएगा क्या हो रहा है यहां क्या कमाल है यह पेपलिस का वो तो हम बताएंगे पहले यह लाजवाब तस्वीरे हैं कहां की वो जान लेजिए यह तस्वीरे हैं संत कबीर नगर की जहां जी आईजिस साहब खुद पहुँचे थे पॉलिस वालों का एक्जाम लेने मने चौकी धानों का इरेक्शन कर लेकिन इन होनहारों को देख खुद ही हक्का बक्का हो गए कहीं किसी की गोली ही नहीं चली देखे कैसे साहब भर कर जोर लगा रहे हैं लेकिन मुआ पिस्टल है कि खुल ही नहीं रहा साहब आए हैं कुछ इज़ती रख लेता लेकिन ना पसीजा ये पिस्टल बगलवाले साहब भी जहां करें हैं लेकिन क्या करें खुद भी इसी समस्या से सताए हुए हैं देखे कैसे साहब कищा आदे जहट से खड़े हो जाते हैं और इनकी खिस्याहत का तो क्या ही कहना और इन्हों ने तो जो कारनामा कर दिया कि डियाई जी साहब जिन्देगी भर ना भूलेंगे देखे कैसे ये SI नली में ही गोली भर दे रहे हैं दियाई जी के सामने बंदूग की नली में गोली डाली और फायर करने की कोशिश की पीछे सस्पी साहब भी मात अप करते हैं और हस्ते दिखाई देते हैं इससे देख डियाई जी खुद भी हैरान रहे है वह इस पुलिस वाले के पास खड़े दूसरे पुलिस कर्मी भी भौंचक के रह गया हालात ये थे कि खरीलाबाद कोटवाली के अंतरगत आने वाली चौकी के इंचार्ज को ट्रियर गन ओपरेट करड़ कर दिखाने को कहा गया लेकिन काफी देर मशक्त करनी के बाद भी चौकी इंचार्ज ट्रियर गन ओपरेट नहीं कर पाए तो भाईया ये हाल है जूनियर से लेकर सीनियर पॉलस कर्मियों का कि अगर जरूरत पड़ी तो खुद को तो बचा नहीं पाएंगे पब्लेक तो राम भरू से ही हाला कि नहालात को देखने के बाद डियाई जी आरके भारत द्वाज ने कड़ी और रेगुलर्ट फ्रेटिंग देनी की बात कही है देखे ये एक हम लोग का एक वार्षिक निरिक्षण होता है जिसके अंदर में हम लोग पूर्व में हम लोग लोग सुचना देखे है कभी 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 मिना पहले कि हम लोग उस्थाने का कहो पुलिस ऑफिस का और डिफम्न करें गिस्ते की अंदर में कच कुछ और इंस्पेक्शन का परपस होता है कि एक अपने विभाग के अंदर में जो भी चीजें दिखाए देरी हैं हम अपने अधिनस्तों के कहें कि उसके अंदर में इंप्रूमेंट लेकर आए सुधार लेकर आए निसंदे मुझे लगता है कि जो भी अब्जर्वेशन है वह हमारे इसपी साब ने नोट किया है और उसमें निसंदे सुधार अत्मक्स सुधार नियर फ्यूचर में देखा गया कि कोदवाली में गन ही अपनी नहीं कर पाया और उल्टी गोली नली से डाल रहे थे क्या ट्रेनिंग में क्या इनको सटीक तरीके से तहुत नहीं कराब देखे कोदवाली के अंदर में जो भी निरिक्ष्ण के अंदर में खामया मिली है वह सख हमिया कहीं नहीं ट्रेनिंग या रहर्सम ना होने का ही नतीज़ था और हम्लोग यह रहर्सर और ब्रैक्टेस उन परसित्पर स्थित हम उसके लिए में परकूब वहाँ पर कोई कमी अगर आई है, जैसा कि जो आप बता रहे हैं, जो कमी आई है, उसी चीज की कमी को अब हम लोग पूरा करेंगे with rehearsal, with proper training, जो कि पहले नहीं हुई थी, और मुझे पूरा विश्वास है कि अगले निरेक्षन के अंदर में हमें ये कमी नहीं है। तो संतकबीर नगर पोलिस के इस वीडियो को देखकर और इस हाल को देखकर आप क्या कहना चाहेंगे, कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। संतकबीर नगर से आलमगिरिक रिपोर्ट झालमगिर